हेलो प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है Vardaan Series में। आज प्यारे बच्चों हम Vardaan Series में लेके आए हैं कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री की आइसोमरिज्म। देखो आइसोमरिज्म एक टफ काम होता है इनऑर्गेनिक में, ऊपर से कौन सी स्टीरियो आइसोमरिज्म। हम स्टीरियो आइसोमरिज्म को आज डिस्कस करना चाहेंगे। लास्ट क्लास में हम लोगों ने बॉन्डिंग डिस्कस की थी, आज हम लोग स्टीरियो आइसोमरिज्म डिस्कस करेंगे कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री की। तो स्टीरियो आइसोमरिज्म में दो पार्ट होते हैं, एक होता है ज्योमेट्रिकल, एक होता है ऑप्टिकल। तो आज की क्लास में हम लोग Geometrical Isomerism डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट क्लास में ऑप्टिकल आइसोमरिज्म पर फोकस करेंगे। और आइसोमरिज्म से एक क्वेश्चन हमेशा आता भी है किसी भी एग्जाम में, तो चलो बच्चों उस पर फोकस करते हैं और अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, जैसे बच्चे 4 नंबर सिक्योर कर सके। तो सबसे पहले पाई चार्ट देख लेते हैं, कहां से क्वेश्चन आते हैं और कितने क्वेश्चन आते हैं। तो जरा देखो यार प्यारे बच्चों, आइसोमरिज्म का जो पोर्शन है उससे कम से कम 20% के आसपास से क्वेश्चन आते हैं। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कि हर पेपर में एक क्वेश्चन होता है। हाँ, क्वेश्चन बहुत इजी होता है, विद इन the second हो जाएगा यदि आपको आता है तो। क्यों? क्योंकि बस टिक ही करना होता है। तो चलो आइसोमरिज्म पर डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Geometrical Isomerism. Geometrical Isomerism की यदि मैं डेफिनेशन पूछूं प्यारे बच्चों, तो क्या डेफिनेशन बताओगे? क्या डेफिनेशन बताओगे? वहां पर ऑर्गेनिक की जब बात आती है तो आप डबल बॉन्ड के अराउंड चेक करते हो, यहां पर क्या बताओगे? तो देखो दोनों जगह की डेफिनेशन एक है, बस हम लोग रिप्रेजेंटेशन अलग अलग तरीके से करते हैं। डेफिनेशन क्या है जरा उस बात को समझो। Two and more than two figure form by different orientation of ligand in two dimensional and three dimensional space. मतलब क्या हुआ? मतलब यह है कि दो या दो से ज्यादा आपको फिगर मिल जाए, दो या दो से ज्यादा आपको फिगर मिल जाए लीगेंड की लोकेशन चेंज करने की वजह से, किसमें? टू डायमेंशनल या थ्री डायमेंशनल स्पेस में। टू डायमेंशनल या थ्री डायमेंशनल स्पेस में आप लीगेंड की लोकेशन चेंज करते हो और दो या दो से ज्यादा फिगर मिल गए तो वो Geometrical Isomerism कंपाउंड शो कर रहा है। ध्यान रखिएगा, लोकेशन चेंज करनी है, बॉन्डिंग नहीं। स्टीरियो आइसोमरिज्म में बॉन्डिंग अरेंजमेंट कांस्टेंट होता है, सिर्फ लोकेशन चेंज की जाती है स्पेस में। ठीक है, तो Geometrical Isomerism की डेफिनेशन क्या है? दो या दो से ज्यादा फिगर आपको मिल जाए लीगेंड की लोकेशन चेंज करने की वजह से टू डायमेंशनल या थ्री डायमेंशनल स्पेस में। ऑर्गेनिक में भी यही है, डबल बॉन्ड के अराउंड लोकेशन ही तो चेंज करते हो, है ना। एक लोकेशन का नाम सिस रखते हो, दूसरी का ट्रांस रखते हो, मगर काम तो वहां पर भी वही हो रहा होता है। तो पहले तो डिफिनीशन आई, तो डिफिनीशन तो आपको आ गई क्या? टू डायमेंशनल या थ्री डायमेंशनल में लीगेंड की लोकेशन चेंज करने से यदि दो या दो से ज्यादा फिगर मिल गए तो Geometrical Isomerism है। अब हम आगे बढ़ते हैं। Geometrical Isomerism किसमें पढ़ोगे? कोऑर्डिनेशन नंबर 4, कोऑर्डिनेशन नंबर 6, दो ही हमारे सिलेबस में। तो कोऑर्डिनेशन नंबर 4 में दो केस होते हैं। एक केस होता है टेट्राहेड्रल। तो टेट्राहेड्रल के बारे में आपको बताता हूं, जरा गौर से समझिएगा कि टेट्राहेड्रल होता क्या है। जरा देखिए, टेट्राहेड्रल हम लोग बना के देखते हैं, ठीक है। जो भी मेरे पास बचे कुचे पेन थे वो मैं उठा लाया हूं, ठीक है। तो आप पेन पे मत जाएं या स्केच पे मत जाएं कि कितने किस तरह के हैं, आप सिर्फ टॉपिक पे फोकस करें। तो जरा देखना यार प्यारे बच्चों, ये टेट्राहेड्रल फिगर होता है। तीन लीगेंड हमारे ये और एक लीगेंड ये, हाथ जो है ये क्या है, मेटल है हमारा, इस तरह का। टेट्राहेड्रल जो होता है वो एक सिमेट्रिकल ज्योमेट्री होती है। पहला पॉइंट जरा समझो, ये कैसी ज्योमेट्री है? सिमेट्रिकल ज्योमेट्री है। कौन? टेट्राहेड्रल। टेट्राहेड्रल जो होता है वो सिमेट्रिकल होता है। सिमेट्रिकल का मतलब आपको ये एपिक्स दिख रहा है ना कि ये ग्रीन कलर वाला पेन एपिक्स है, ये आंखों का धोखा है, रियलिटी में सब एपिक्स है। ये देखो, हाथ को इधर करता हूं, अब ये ब्लैक वाला ऊपर होगा, ये तीन ऊपर नीचे होंगे, तो अब देखो ये एपिक्स होगा, है। सिमेट्रिकल का मतलब होता है चाहे जहां से देखो एक जैसा फिगर दिखेगा। तो टेट्राहेड्रल सिमेट्रिकल होता है। दूसरी बात, वन डिफरेंट लोकेशन या पोजीशन प्रेजेंट। टेट्राहेड्रल में मेरे दोस्त सिर्फ एक ही लोकेशन होती है, एडजेसेंट। गौर से समझना इस बात को मैं क्या कहना चाह रहा हूं। देखो ये हमारा क्या है, ब्लू, ब्लू का एडजेसेंट कौन है? ब्लैक। ब्लू का एडजेसेंट कौन है? Dark black. और ब्लू का एडजेसेंट कौन है? ग्रीन है, चेक कर लो। या इस ग्रीन का एडजेसेंट कौन है? Blue, black, black. अब आप इनमें से किसी की लोकेशन चेंज कर दो, जरा देखो, ये देखो, अब मैंने इसकी लोकेशन चेंज कर दी, क्या आपको नया फिगर मिला? क्या आपको नया फिगर मिला? तो नया फिगर कैसे समझा जाए कि हमें नया फिगर मिल रहा है कि नहीं? यदि एंगल चेंज होगा तो नया फिगर मिला, एंगल नहीं चेंज हुआ तो नया फिगर नहीं मिला। एंगल चेक करोगे नया फिगर जानने के लिए। देखो पहले इस ग्रीन का इसके साथ एंगल कितना था? 109.5। इस ब्लू के साथ एंगल कितना था? 109.5। और मेरे दोस्त इस ब्लैक के साथ एंगल कितना था? 109.5। लोकेशन चेंज कर देता हूं, फिर भी एंगल चेक करो, सारे एंगल सेम है। इसका मतलब क्या है? नया फिगर नहीं है, बस आंखों का धोखा खेला गया है, जादू खेला गया है। मतलब जैसे ये हाथ है, इसकी पिक्चर आपने सामने से ली तो पांचों उंगलियां आएंगी, इसकी पिक्चर किसी ने साइड से लिया तो अंगूठा आएगा, ये देखो साइड से लो तो अंगूठा आएगा। क्या हाथ चेंज था? हाथ का फिगर चेंज था? नहीं, मगर आपको पेपर पे पिक्चर अलग अलग दिखेगी, इसमें पांचों उंगलियां दिखेंगी, इसमें सिर्फ अंगूठा दिख रहा होगा, है। मगर पेपर में क्या है, अलग अलग फिगर है, मगर रियलिटी में तो एक ही बात है ना। तो बस वही चीज है।
ये टेट्राहेड्रल जो होता है ये सिमेट्रिकल होता है। सिमेट्रिकल होने के साथ साथ इसमें सिर्फ एक ही डिफरेंट लोकेशन होती है जिसका नाम होता है एडजेसेंट। और Geometrical Isomerism होने के लिए कम से कम दो लोकेशन की जरूरत होती है, और इसमें इस लीगेंड के रिस्पेक्ट में सिर्फ एक ही लोकेशन है, बगल वाली, बगल वाली, बगल वाली, जिसकी वजह से टेट्राहेड्रल कंपाउंड कभी भी Geometrical Isomerism शो नहीं करते हैं। टेट्राहेड्रल कंपाउंड कभी भी Geometrical Isomerism शो नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि दूसरा फिगर बन ही नहीं सकता है। क्यों नहीं बन सकता है? क्योंकि उनके पास दो लोकेशन ही नहीं होती है, किसी के रिस्पेक्ट में दो लोकेशन होती नहीं है। इस बात को थोड़ा इजी तरीके से मैं समझाता हूं। दो बच्चे आपस में बैठे हैं अगल बगल, अब उनको बताओ कितनी तरह से अरेंज कर सकते हो? एक ही तरह से। वो हमेशा अगल बगल ही आएंगे, चाहे आप ऐसे रख लो, चाहे उसको उठा के इधर बैठा लो, चाहे उसको आप अपने पीछे बैठा लो, चाहे उसको आप अपने आगे बैठा लो, वो हमेशा एक दूसरे के एडजेसेंट पे ही आएंगे। डिट्टो यही बात यहां पर भी है। ग्रीन के ये सब एडजेसेंट पे है। तो पहला कॉन्सेप्ट क्या हुआ? Tetrahedral molecule geometrical isomerism show नहीं करता है, वो चाहे जैसा लिखा हो, वो चाहे जैसा लिखा हो। यदि वो टेट्राहेड्रल है तो तुम मना कर दोगे, ये शो करेगा नहीं। यदि ये टेट्राहेड्रल है ये शो करेगा नहीं। यदि वो टेट्राहेड्रल है ये शो करेगा नहीं, ये शो करेगा नहीं, ये शो करेगा नहीं। यदि वो टेट्राहेड्रल है तो इनमें से कोई भी Geometrical Isomerism नहीं शो करेगा। तो पहली बात, जैसे ही कोऑर्डिनेशन नंबर 4 देखो तो सबसे पहले ये चेक करो वो टेट्राहेड्रल है या नहीं। यदि वो टेट्राहेड्रल है तो Geometrical Isomerism नहीं शो करेगा, हाथ जोड़कर मना कर दो। अब दूसरी बात आती है स्क्वायर प्लेनर। यदि कोई मॉलिक्यूल स्क्वायर प्लेनर है तो क्या वो Geometrical Isomerism शो करेगा? यस, वो शो करता है। क्यों? क्योंकि उसके रिस्पेक्ट में दो फिगर होती हैं। देखो, यदि हम L1 ligand को वो बनाए, बेस बनाए, तो L1 ligand के रिस्पेक्ट में एक लोकेशन ये है जो 90 एंगल पे आई है और एक लोकेशन जस्ट अपोजिट वाली है जो 180 एंगल पे आई है। तो इसमें कितनी लोकेशन होती है? इसमें दो लोकेशन होती है और एक से ज्यादा लोकेशन होने पर Geometrical Isomerism की पॉसिबिलिटी बन जाती है। और यहां पर किसी भी एक लीगेंड के रिस्पेक्ट में दो लोकेशन है, एक एडजेसेंट वाली जिसका एंगल 90 है और एक अपोजिट वाली जिसका एंगल 180 है। तो इसमें दो लोकेशन है। तो हमारे पास स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स में ज्योमेट्रिकल मिलेगी। अब कब मिलेगी कब नहीं, अब इसका तरीका बताता हूं। ऐसे देखने में तो बच्चों को बहुत टेंशन हो जाएगी कि यार हम कैसे देखें फिगर। तो अब आपको थोड़ा सा मैथ का खेल समझाता हूं कि आप दूसरी तरीके से कैसे चेक कर सकते हो। इस बात को जरा समझिएगा। देखो ये और ये मॉलिक्यूल है। आपको करना क्या है प्यारे बच्चों, आपको पेयर बनाने हैं।
यदि आपको एक से ज्यादा पॉसिबल पेयर मिल गए तो समझ लेना उसमें ज्योमेट्रिकल है। मतलब क्या है, जैसे इस बात को समझो, आपके पास चार मोनोडेंटेड लिगेंड है, अब दो दो लिगेंड के पेयर बना लो, तो एक पेयर ये बना ए ए, एक पेयर ये बना ए ए। अब यदि इनको आपस में एक्सचेंज करोगे तो क्या नया पेयर बन सकता है? क्या नया पेयर बन सकता है? नहीं। आप इसका एक पेयर ये बना सकते हो, इसके बाद क्या कोई दूसरा पेयर पॉसिबल है? नहीं। जितने टाइप के सेट बना लोगे उतने ही आइसोमर कहे जाते हैं। आप इसके और कोई टाइप का सेट बना सकते हो? नहीं बना सकते हो। जब इसका सेट नहीं बना सकते हो इसका मतलब ये ज्योमेट्रिकल भी नहीं शो करेगा और इसका सिर्फ एक ही फिगर पॉसिबल है। जितने सेट बनाओगे उतने फिगर पॉसिबल है। और आपने कितना सेट बनाया? सिर्फ एक, ए ए ए ए। अब इसको आप दूसरी तरह से अरेंज कर सकते हो? नहीं कर सकते। ठीक है, दो दो लीगेंड के पेयर बनाने हैं, जितने डिफरेंट टाइप के पेयर अरेंज कर लोगे उतने ही आइसोमर होंगे। जितने डिफरेंट टाइप के पेयर अरेंज कर लोगे उतने ही आइसोमर होंगे। और एक से ज्यादा सेट मिलने का मतलब आइसोमरिज्म शो करेगा। और यदि सिर्फ एक ही सेट बना पा रहे हो इसका मतलब उसका एक ही फिगर है, और एक फिगर है तो आइसोमरिज्म आई नहीं। आइसोमरिज्म में तो मिनिमम दो फिगर होने चाहिए ना यार। तो जरा देखिए, अब इसको बनाओ तो यार इसको कैसे बना सकते हो? एक बच्चा ऐसे बना सकता है, ए ए ए बी। अरे यार खेल खेलना है बचपन वाला है ना, कि यार चार बॉल है, अब चार बॉल को कितनी तरह से अरेंज कर सकते हो? अब कोई और पॉसिबल है? नहीं। इसका मतलब ये भी ज्योमेट्रिकल नहीं शो करेगा। अब इसमें देखो, एक बच्चे ने कहा सर ए ए बना लो, बी बी बना लो। किसी बच्चे ने कहा सर आप इनको इंटरचेंज कर लो। ये देखो इसके कितने अरेंजमेंट आ गए, दो अरेंजमेंट आ गए। दो अरेंजमेंट आने का मतलब इसके दो आइसोमर बन गए, और दो आइसोमर मिलने का मतलब ये जीआई क्या करेगा? शो करेगा। ये जीआई शो करेगा। तो अपने को कुछ नहीं करना है, अपने को मैथ्स का खेम खेलना है, बस अपने को पेयर बना के देख लेना है। ठीक है, पेयर मिल गए ना, इसका मतलब आइसोमरिज्म शो करेगा। ठीक, पेयर मिल गए, इसका मतलब आइसोमरिज्म शो करेगा। अब इसमें देखो कितने पेयर बनेंगे, ए ए बी सी, दूसरा क्या हो सकता है, ए बी ए सी। दो पेयर मिल गए, इसका मतलब इसके दो आइसोमर होंगे, और ये भी प्यारे बच्चों क्या करेगा, Geometrical Isomerism शो करेगा। बहुत इजी है। ठीक है, मैं क्या बोल रहा हूं उस पर फोकस ना करो, मैं लास्ट में कंक्लूजन क्या बता रहा हूं उस पर फोकस करो। क्या टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स हुआ तो ज्योमेट्रिकल मिलनी नहीं है, बस बात खत्म हो गई। टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स हुआ, ज्योमेट्रिकल मिलनी नहीं है। क्यों नहीं मिलनी है? क्योंकि उसमें एक ही लोकेशन होती है। अब स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स हुआ तो बना के देख लो, यदि आपको एक से ज्यादा फिगर बनेंगे तो होगी, नहीं तो नहीं। MA4 type का मॉलिक्यूल नहीं शो करता, MA3B type का मॉलिक्यूल नहीं शो करता, MA2B2 show करता है, MA2BC show करता है। कितने आइसोमर? दो। ठीक है, उसमें से आगे बढ़ा लेते हैं और बात को।
अब जरा यहां देखो, किसी ने लिखा MABCD, तो कितने पेयर बनाओगे MABCD के? तो देखो यार ABCD, A के साथ क्या है B, तो A के साथ C भी तो आ सकता है और A के साथ D भी आ सकता है, है कि नहीं? पॉसिबल पेयर बनाओ। A के साथ क्या है B, तो A के साथ C भी आ सकता है, A के साथ D भी आ सकता है। जब A के साथ C आएगा तो B के साथ D आएगा, जब A के साथ D आएगा तो B के साथ C आएगा। कितने फिगर बने? 3। तो इसके कितने आइसोमर होंगे? 3 आइसोमर होंगे। और भैया 3 आइसोमर होंगे तो ज्योमेट्रिकल तो शो कर ही रहा है ना, है कि नहीं? तो बात समझ पा रहे हो कैसे करना है, कोई टेंशन की बात तो नहीं, आराम से निकाल लोगे, ठीक है। अब जरा देखो, यदि कहीं बाइडेंटेड लगा दे तो, जैसे किसी ने कहा ये देखो ये स्क्वायर प्लेनर है, क्या ये शो करेगा? देखो यार जरा पेयर बना के देख लेते हैं। अब देखो पेयर कैसे बनाओगे, गौर समझिए। ये बाइडेंटेड लिगेंड है, आप डिट्टो इसको यही मान लो कि ये मोनोडेंटेड लिगेंड है। बाइडेंटेड लिगेंड को आप मोनोडेंटेड लिगेंड मान लो, ठीक है। आप इसको ऐसे ही मान के चलो, ये हमने सपोज कर लिया। तो जरा बताना क्या आएगा, A A B B, फिर किसी बच्चे ने बना दिया ए बी और ए बी। अब जरा गौर से बातों को समझना कि करना कैसे। देखो यार बाइडेंटेड लिगेंड के जो डोनर एटम होते हैं मेरे प्यारे बच्चों, गौर समझिएगा, वो हमेशा 90 एंगल पे अरेंज किए जाते हैं। बाइडेंटेड लिगेंड का डोनर एटम एक ये है, ये डोनर एटम है, इनके बीच का एंगल हमेशा 90 होना चाहिए, क्योंकि ये बॉन्ड लेंथ बहुत छोटी होती है, बहुत बड़ी नहीं होती है। तो ध्यान रखिए, always donor atom arrange in 90 angle, तो उनको सिर्फ 90 एंगल पे अरेंज करना है। तो अब आप इसको बना के देख लो, जब बाइडेंटेड लिगेंड होगा तो पेयर भी बनाओगे, फिगर भी बनाओगे। बाइडेंटेड लिगेंड होगा तो पेयर भी बनाओगे, फिगर भी बनाओगे। कैसे, जरा देखो, ये बाइडेंटेड लिगेंड है तो हमने इसका फिगर बनाया, इसका फिगर हम यहां बना के आपको दिखा रहे हैं। देखो कैसे, ये जो पेयर में दो लिगेंड होते हैं ये एक दूसरे के 180 एंगल पे होते हैं। पेयर में जो लिगेंड होते हैं वो एक दूसरे के 180 एंगल पे होते हैं। ए ए यहां पर, एक ए यहां पर, क्योंकि पेयर में जो एटम होते हैं वो एक दूसरे के 180 एंगल पे होते हैं। बी यहां पर, बी यहां पर। देखो मैथ्स के हिसाब से ये चीज पॉसिबल है, मगर केमिस्ट्री के हिसाब से पॉसिबल नहीं है, क्योंकि दोनों डोनर एटम कहां हो गए, 180 पे हो गए। और 180 पे नहीं होंगे वो हमेशा हमेशा कहां पे होंगे, जरा देखो क्या लिख के आपने दिया है। आपने कहा है कि वो हमेशा प्यारे बच्चों किस जगह पाए जाएंगे, अच्छे से देखो, वो हमेशा प्यारे बच्चों 90 एंगल पे पाए जाएंगे। तो क्या ये 90 एंगल है? नहीं। तो मैथ के हिसाब से तो पॉसिबल है कि चार लीगेंड थे, मैथमेटिकली पेयर बनाने थे, बना दिए, मगर केमिस्ट्री मना कर रहा है। केमिस्ट्री कह रहा है नहीं यार, दोनों डोनर एटम 90 पे सेट होते हैं, 180 पे नहीं हो सकते, तो ये फिगर पॉसिबल नहीं है। अब सिर्फ ये वाला फिगर पॉसिबल है। ये वाला फिगर किसी ने कहा कैसे पॉसिबल है, तो जरा देखो ये वाला फिगर कैसे पॉसिबल है। देखो ए और बी अपोजिट, ए और बी अपोजिट। अब जरा देखो ए ए कैसे है, 90 पे तो है, तो ये वाला फिगर तो पॉसिबल है ना। तो सिर्फ एक ही फिगर तो पॉसिबल हुआ, दो फिगर पॉसिबल नहीं हुए ना, तो इसका मतलब ये ज्योमेट्रिकल नहीं शो करेगा। बात समझ पाए कैसे करना है? जब कहीं बाइडेंटेट आ जाए तो डरो नहीं, आप उसको मोनोडेंटेट मान के पॉसिबल फिगर बना लो पेयर, और फिर उसमें से देख लो कौन सा पॉसिबल नहीं है, ठीक है, बस उनके फिगर बना लो। उनके फिगर कैसे बनाओगे? जो ये दो पेयर के अंदर जो लीगेंड होते हैं वो एक दूसरे के अपोजिट पे रखने हैं, मतलब 180 पे रखने हैं। ए ए 180 पे रखा, बी बी 180 पे रखा, तो इस मैथ का अरेंजमेंट ये फिगर आया। और ये फिगर पॉसिबल नहीं है क्योंकि बाइडेंटेट लीगेंड के दोनों डोनर एटम कहां पे होते हैं, हमेशा 90 पे होते हैं, तो कट गया। ये वाला पॉसिबल है, तो एक ही फिगर तो पॉसिबल है, और एक फिगर है तो ज्योमेट्रिकल मिलेगी नहीं, है ना। नेक्स्ट नंबर, अब देखो कोऑर्डिनेशन नंबर 6। कोऑर्डिनेशन नंबर 6 में थोड़ी सी टेंशन बच्चों को ज्यादा रहती है, तो चलो कोऑर्डिनेशन नंबर 6 को डिस्कस करते हैं, जरा गौर से देखिए। कोऑर्डिनेशन नंबर 6 क्या होता है? ऑक्टाहेड्रल होता है, ऑक्टाहेड्रल होता है। ये देखो इसमें क्या है, नंबर ऑफ लोकेशन कितनी होती है, दो लोकेशन होती है, दो लोकेशन, एक 90 एंगल और एक 180 एंगल। 90 एंगल वाली चार लोकेशन होती है, 180 एंगल वाली भी चार लोकेशन होती है। ये 180 एंगल है और ये 90 है प्लेन का इसके साथ। तो जरा गौर से समझिएगा, ये 3 डायमेंशनल ज्योमेट्री है और 2 डिफरेंट लोकेशन होती है। अब हम इस पर भी यही काम करेंगे जो उस पर किया था, पेयर बनाओ। अब बताओ बच्चों, 6 लीगेंड आपस में बराबर हैं तो कितने पेयर बनाओगे? दो दो के, इतने ही पेयर तो बना सकते हो। क्या और कोई पॉसिबल है? नहीं, इसका मतलब ज्योमेट्रिकल नहीं शो करेगा। इसको चेक कर लो, तो एक पेयर तो आप ऐसे बना लोगे और एक पेयर ऐसे बना लोगे, क्यों बच्चों? तो इसका ज्योमेट्रिकल पॉसिबल हो गया। क्यों? एक आप सिस कह दोगे, एक ट्रांस कह दोगे, बनाओगे फिगर बनाना हो तो जरा देखो ये वाला ट्रांस है, क्यों? मैंने कहा है ब्रैकेट के अंदर के दोनों लीगेंड एक दूसरे के 180 पे होते हैं, तो BB 180 पे है और BB 90 पे है, ये आपस में 90 पे सेट होंगे, चेक करके देख सकते हो। तो इसके कितने फिगर हुए? दो फिगर हुए, और दो फिगर हुए तो ये ज्योमेट्रिकल शो करेगा। अब इसके बनाओ, इसके कितने पेयर पॉसिबल है? ए ए A B B B, कोई बच्चा चाहे तो ऐसा कर ले, दो फिगर पॉसिबल है, और दो फिगर पॉसिबल है तो ये भी क्या करेगा, ज्योमेट्रिकल शो करेगा। ये भी क्या करेगा, ज्योमेट्रिकल शो करेगा। क्यों? क्योंकि इसके कितने फिगर पॉसिबल है, दो फिगर पॉसिबल है। अब बातों को और आगे बढ़ा लेते हैं, इसके जरा चेक करो, MA3 B2C, तो यार ज्योमेट्रिकल शो करेगा और कितने आइसोमर बनाएगा, तो कितने आइसोमर बनाएगा जरा देखो, ए ए। मेरी बात को यार समझ तो पा रहे हो ना, क्यों प्यारे बच्चों? इजी है पेयर बनाने यार, बच्चों का खेल है पेयर बनाना। तो अब बनाओ, और क्या हो सकता है, सिंपल सी बात है, कोई बच्चा कह सकता था ए बी के साथ है तो ए सी के साथ भी तो हो सकता है, और बी आपस में हो जाए, है कि नहीं, ऐसा भी तो हो सकता है। किसी बच्चे ने कहा सर ऐसा नहीं पॉसिबल है क्या, देखो A B A B A C, ये देखो ऐसा भी तो पॉसिबल है। तो इसके कितने फिगर आ गए, इसके यार हम लोगों ने तीन फिगर बना लिए देखो, और हमें तो आइसोमरिज्म के लिए दो फिगर चाहिए, तो ज्योमेट्रिकल भी शो करेगा और टोटल आइसोमर कितने होंगे, तीन आइसोमर होंगे ऐसे। अब MA2 B2 C2 के निकालो, ज्योमेट्रिकल शो करेगा तो चेक कर लेते हैं, A A B B C C पहला फिगर। अब दूसरा फिगर बनाना है, इंटरचेंज कर दो, ए को बी से इंटरचेंज कर दिया, सी को सेम रखा। अब एक बार सी को सेम रखा तो एक बार ए को सेम रख लो, इनको आपस में इंटरचेंज कर दो। एक बार बी को सेम रख लो, ए सी को आपस में इंटरचेंज कर दो। एक बार सबको आपस में इंटरचेंज कर दो। ये देखो कितने फिगर मिले, 1 2 3 4 5 फिगर मिले। इसका मतलब ज्योमेट्रिकल भी शो करेगा और टोटल फिगर कितने होंगे, 5 होंगे। अब इसके इसी तरह से इसका अरेंजमेंट करोगे तो टोटल 15 फिगर मिलेंगे, टोटल 15 आइसोमर मिलेंगे। ये देखो टोटल कितने आइसोमर मिलेंगे, 15। आप चाहो तो करके देख सकते हो। कैसे भाई, ए के साथ क्या आ सकता है, एक फिगर में बी आ सकता है, ए के साथ सी आ सकता है, डी आ सकता है, ई आ सकता है, एफ आ सकता है। तो देखो 6 फिगर तो यही हो गए, 1 2 3 4 5, सॉरी 5 फिगर तो यही हो गए, है कि नहीं। पेयर बनाते हो ना, तो ए का पेयर किसके साथ बनाया, बी के साथ। ए का पेयर किसके साथ बनाया, सी के साथ। ए का पेयर किसके साथ बनाया, डी के साथ। ए का पेयर किसके साथ बनाया, ई के साथ। ए का पेयर किसके साथ बनाया, एफ के साथ। तो 5 हो गए। अच्छा इसी तरह बी का पेयर किसके किसके साथ बना सकते हो, 4। किसी ने कहा सर ए क्यों छोड़ दिया, ए का पेयर बी के साथ तो ऊपर ही आ गया है, तो अब बी का पेयर किसके किसके साथ बन सकता है, सी डी ई एफ। इसी तरह सी का पेयर किसके किसके साथ बन सकता है, 3। इसी तरह डी का पेयर किसके किसके साथ बन सकता है, इसी तरह ई का पेयर किसके साथ बन सकता है। अब इन सबको जोड़ो, 15 आ गए। बात समझ पाए कैसे किया? सिंपल है। ए के साथ क्या आ सकता है, बी आ सकता है, तो एक नया फिगर है। ए के साथ जब सी आएगा तो एक नया फिगर होगा, ए के साथ जब डी आएगा तो एक नया फिगर होगा, तो ऐसे 5 आ गए। इसी तरह बी के साथ ए आएगा तो नया फिगर होगा, मगर वो यहां पे आ चुका है, तो बी के साथ सी डी ई एफ आएंगे। इसी तरह सी के साथ बी यहां आ चुका है, ए यहां आ चुका है, तो फिर आगे वाले बस नंबर ले लो, आगे की ए बी सी डी ले लो, है ना। ए के साथ बी सी डी एफ आएगा, बी के साथ सी डी ई एफ, और सी के साथ डी ई एफ, और डी के साथ ई एफ, ई के साथ एफ। बस A B C D count करते चले जाओ, आ गए। टोटल कितने फिगर आए, 15 फिगर आए। अब जरा देखो, यदि बाइडेंटेट लिगेंड प्रेजेंस हो किस पर, कोऑर्डिनेशन नंबर 6 पे, तो कैसे निकालोगे? तो वही निकालोगे जैसे मैंने अभी पीछे पढ़ाया था। बाइडेंटेट लिगेंड को मोनोडेंटेट लिगेंड मान लोगे और फिगर बना लोगे। जैसे ये देखो, यदि मैं इसको मोनोडेंटेट लिगेंड मान लूं तो ये फिगर पॉसिबल है। अब इसका मोनोडेंटेट में ही एक फिगर पॉसिबल है, तो बाइडेंटेट में तो और पॉसिबल नहीं है, तो ये तो ज्योमेट्रिकल शो नहीं कर सकता। इसको चेक करो क्या क्या पॉसिबल है, A A B B C C, सही है। अच्छा, किसी बच्चे ने कहा सर ऐसे कर लो, किसी बच्चे ने कहा सर ऐसे कर लो, ये देखो, किसी बच्चे ने कहा ऐसे कर लो, क्या किया, वही कर रहा हूं यार, A A B 2 C 2 बिल्कुल उसी तरह से हो गया। इस तरह से बनाओगे क्योंकि तुम इसको क्या मानना है, मोनोडेंटेट मानना है ना। मोनोडेंटेट मानोगे तो ऐसे 5 फिगर आएंगे ना। अब 5 में से हम काट देंगे उनको, पहले मोनोडेंटेट मान के फिगर बना लेंगे, फिर काट लेंगे। तो पहला फिगर ये आया, मैंने ए को कांस्टेंट रखते हुए इनको आपस में एक्सचेंज किया, फिर सी को कांस्टेंट रखते हुए इनको आपस में एक्सचेंज किया, अब बी को कांस्टेंट रखते हुए ए सी को आपस में एक्सचेंज करो, ये देखो। अब सबको आपस में एक्सचेंज करो, A B B C A C। मेरी बात समझ पा रहे हो? मैंने किया क्या है, टोटल देखो 5 पॉसिबिलिटी हैं। अब इसमें फिगर को काटना पड़ता है, जब बाइडेंटेट लिगेंड आता है तो काटना पड़ता है, उसको मोनोडेंटेट लिगेंड की तरह मानकर फिगर बना लो और फिर उसमें कट्टम काट खेलना शुरू करो जो बचपन में खेलते थे। अब जरा देखो हम वो बचपन वाला खेल चालू करते हैं। मैंने आपको बताया है कि बाइडेंटेट लिगेंड के डोनर एटम 180 पे नहीं सेट हो सकते, ये तो 180 वाला है। मैंने कहा था पेयर के अंदर जो होते हैं वो एक दूसरे से 180 पे होते हैं, तो ये फिगर पॉसिबल नहीं है।
ये भी 180 वाला है, ये भी फिगर पॉसिबल नहीं है। अब ये तीन फिगर पॉसिबल है। अब इनको बना के देख लो। देखो बी नंबर, तीसरा नंबर का फिगर हम यहां बना के देख रहे हैं, कैसे बनाओगे? ये देखो ए और बी अपोजिट हो गए, ए और बी फिर अपोजिट हो गए, ठीक है। अब सी और सी फिर अपोजिट हो गए। अब ये बाइडेंटेड लिगेंड है, तो क्या बाइडेंटेड लिगेंड को हम 90 पे सेट कर सकते हैं? तो यस, तो मैंने 90 पे ऐसे लगा दिया। ये देखो ये 90 एंगल तो है, ये परपेंडिकुलर लाइन है और ये तो फिगर पॉसिबल है। अब इसी तरह इसको चेक करो, ये वैसे तीनों पॉसिबल होंगे, मगर मैं अब पहली बार है तो आपको करके दिखा देता हूँ कि करते कैसे हैं, क्योंकि थोड़ा सा हम तो 5-10 मिनट में जल्दी जल्दी बना दे रहे हैं, मगर बेचारे बच्चे तो पहली बार सीख रहे हैं, हम तो 16 साल से यही कर रहे हैं। तो जरा देखो AC, BB और AC, ए और सी अपोजिट कर दिए, कलर चेंज कर देता हूँ, ए और सी अपोजिट कर दिए, ये वाला लिया, BB opposite कर दिए, AC opposite कर दिए। अब ये भी फिगर पॉसिबल है क्योंकि ए और ए कितने हैं, 90 पे है, और 90 पे है तो ऐसा अरेंजमेंट कर सकते हो। अब अगला फिगर बना लो, अब कर लोगे कि मैं करूं एम, अब इसमें भी बेटा यही खेलो, ठीक है, चेक करो, ए बी, ए और बी ये हो गया, बी सी, बी और सी ये हो गया, ए सी, ए और सी ये हो गया। अब ये भी 90 एंगल है, क्यों? क्योंकि ये प्लेन है और वो परपेंडिकुलर लाइन है। प्लेन परपेंडिकुलर लाइन के साथ कैसा एंगल बनाती है, 90, तो ये भी फिगर पॉसिबल है। तो इसके कितने आइसोमर आए, 3 आइसोमर आए। इसके कितने आइसोमर आए, 3 आइसोमर आए, और ज्योमेट्रिकल भी शो करेगा। इसको देख लो यार, अब इसको भी इसी तरह से कर लो, कितने फिगर पॉसिबल होंगे? तो यार ये किस तरह का हो गया, ये तो इस तरह का मॉलिक्यूल हो गया ना, A4 B2 की तरह का। तो कितने फिगर पॉसिबल होंगे, 2 फिगर पॉसिबल होंगे। एक आपने ऐसे कर लिया, एक आपने ऐसे कर लिया, एक आपने ऐसे कर लिया, एक क्या करोगे, ऐसे कर लोगे, एक ऐसे कर लोगे, एक मिनट, और एक ऐसे कर लोगे, यही तो पॉसिबिलिटी है। तो अब जरा देखो यार, अब इनके हम फिगर बनाते हैं, तो जो गौर से देखो, ये 180 है, ये 180 है, ये 180 है, तो 180 पे बनाओ। ये देखिए A A A A B B, एक फिगर ये है। अब जरा इनको बाइडेंटेड लिगेंड की तरह सेट करो, तो देखो हम ऐसे भी तो सेट कर सकते हैं बाइडेंटेड लिगेंड, चेक करो ये पॉसिबल है कि नहीं। आप क्या करो, गौर से मेरी बात को समझिएगा, आप पहले पेयर बना लो, पेयर बन गए, अब इनके पॉसिबल फिगर बनाए। अब पॉसिबल फिगर में हम इस ए को इस ए से जोड़ देते हैं, इस ए को इस ए से जोड़ देते हैं। जरूरी थोड़ी कि हम इसको इससे जोड़ें, क्यों? क्योंकि तुमने इनको मोनोडेंटेड मान के फिगर बनाए है ना। अब हम उनको बाइडेंटेड में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो एक फिगर ये आ गया कि नहीं आ गया, वन फिगर पॉसिबल हो गया। अब इसको जरा चेक करो, इसको भी आप ऐसे बना सकते हो। ये देखिए, इसको बना के देख लेते हैं। देखो ए ए बी ए और बी ए। अब जरा चेक करो, ये इससे इसको जोड़ दो, इसको इससे जोड़ दो, तो ये देखो जरा 90 एंगल पे ही तो है। और ये कैसा है, सिस फिगर है। और ये कैसा है बच्चों, ट्रांस फिगर है। बी और बी अपोजिट है, ट्रांस है, और ये है सिस फिगर है। तो इसके दो फिगर पॉसिबल है, जब ए सिस हो और जब ए ट्रांस हो, दो फिगर मिल गए, है कि नहीं। अब यहां चेक करो, यहां पर कितना है, तो ये किसकी तरह हो गया, MA3B3 की तरह हो गया। अब इसके फिगर बना लो, A B A B A B, फिर A A A B B C। देखो ये बात आई। अब इनके भी फिगर बना के देख लो, क्या सारे फिगर पॉसिबल हैं? तो यदि है तो है, मेरे हिसाब से हो जाने चाहिए। देखो हमने ऐसे ही कर लिया। अब जरा इनको सेट कर लो पहले। तो देखो यार प्यारे बच्चों, अच्छे से ध्यान दीजिएगा, सेट कर रहा हूं, ए और बी, ए और बी, ए और बी। अब इनको ज्वाइंट करो। ज्वाइंट किससे किससे करना है, ए को बी से करना है। तो हमें तो 90 एंगल की पॉसिबिलिटी देखनी है ना, तो ये देखो 90 एंगल की एक पॉसिबिलिटी, और ये फिगर पॉसिबल है, क्यों, 90 एंगल पे सब अरेंज है। इस वाले को बना के देख लो, हमने इसको बनाया, सॉरी इधर बना देता हूं, थोड़ा टफ है, बातों को अच्छे से समझिएगा, टाइम भी कम है। ए ए ऐसे लिखा, ए बी ऐसे लिखा, बी बी ऐसे लिखा। अब ज्वाइंट कर दो। अब ज्वाइंट हमेशा कैसे करोगे, ए से बी को, ए से बी को, ए से बी को। ये देखो, अब आप जरा चेक करो, ये और ये फिगर सेम तो नहीं है, दोनों फिगर सेम भी तो हो सकते हैं, है कि नहीं? तुमने जो बनाया है तो ये दोनों फिगर सेम नहीं है। कैसे सेम नहीं है, आप जरा चेक कर लीजिए। ए का ए के साथ 90, ए का ए के साथ 90, यहां पर चेक करो, ए का ए के साथ 90, ए का ए के साथ 180, इसका मतलब सेम फिगर नहीं है। तो देखो कैसे चेक करोगे, बात समझ रहे हो। बाइडेंटेड लिगेंड आ जाए तो उसको पहले मोनोडेंटेड मान लो और अरेंजमेंट कर लो, फिर उसके फिगर बना लो। इसमें कभी फिगर छूटेगा नहीं तुम्हारा। तो ज्योमेट्रिकल भी शो करेंगे, आइसोमर कितने हुए दो, इसमें आइसोमर कितने हुए दो।
और ध्यान रखिए बाइडेंटेड लिगेंड लग के बहुत कम आते हैं, और आते भी हैं तो एक आध बाइडेंटेड लिगेंड लगते हैं, बहुत ज्यादा बाइडेंटेड लिगेंड नहीं लगते। अब चलो क्वेश्चनों पे आ जाते हैं। कॉन्सेप्ट तो समझ पाए क्या करना है, कुछ नहीं करना है, बस पेयर बनाने हैं। यदि बाइडेंटेड लिगेंड आ जाए तो उसको मोनोडेंटेड मान के पेयर बना के फिगर बना लो और फिर उसकी सेटिंग देख लो। जरा देखो, the complex PtYNH3BrCl will have how many geometrical isomer. Coordination number 4 है। अब देखो क्वेश्चन करने का भी आपको मेथड सिखाता हूं, जरा बताना। कोऑर्डिनेशन नंबर 4 है तो हमें सबसे पहले हाइब्रिडाइजेशन चेक करना चाहिए, मतलब ज्योमेट्री चेक करना चाहिए। क्यों? यदि ये टेट्राहेड्रल है तो जीरो आइसोमर, टेट्राहेड्रल तो ज्योमेट्रिकल शो ही नहीं करता। यदि ये स्क्वायर प्लेनर है तब हम चेक करेंगे कितने पॉसिबल फिगर बनाएगा। ऐसा ना हो कि बस कूद जाओ A B C D, अच्छा तो पेयर बनाने भी जुट गए ऐसे ऐसे करके। अरे भैया पहले ये तो पता चले कि ये टेट्राहेड्रल है या स्क्वायर प्लेनर। स्क्वायर प्लेनर पे फिगर बनाओगे ना, टेट्राहेड्रल तो शो ही नहीं करता है। तो जरा बताओ ये क्या है, टेट्राहेड्रल है या स्क्वायर प्लेनर? कैसे चेक करोगे? लास्ट क्लास में सिखाया था। Coordination number 4, strong field ligand, D8 configuration, square planar. इसके अलावा कोई भी केस है तो टेट्राहेड्रल। चेक करो, कोऑर्डिनेशन नंबर 4 है, D8 configuration है। क्यों? क्योंकि ये निकल फैमिली का है और +2 है। भाई निकल फैमिली तो यही थी होती है, नी पड पिट, तो ये निकल फैमिली और निकल फैमिली +2 पे D8 होती है, और ये देखो +2 है तो ये D8 है। अच्छा, इसको इसके बाद स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, ये स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है। कैसे किसी ने कहा तो भाई जी मार खा जाओगे आप लोग। कैसे? मैंने लास्ट क्लास में पढ़ाया था कि यार सभी लिगेंड को स्ट्रॉन्ग मान के चला करो, सिर्फ कहां पर हमें लिगेंड चेक करने वो मैंने आपको बता दिया था। तो ये strong field ligand, coordination number 4, D8 configuration, strong field ligand, तो ये स्क्वायर प्लेनर है। अब जब ये स्क्वायर प्लेनर है, अब हम पेयर बनाएंगे। अब ये कौन सा केस है? M A B C D, pair बनाओ A B C D। A के साथ बी आ सकता है तो ए के साथ सी भी आ सकता है, ए के साथ डी भी आ सकता है। बस तीन फिगर पॉसिबल है, ठीक कर दिया। बात समझ पाए कैसे किया? बात तो समझ गए। जब भी कोऑर्डिनेशन नंबर 4 का क्वेश्चन आए तो क्वेश्चन करने मत कूद जाना, सबसे पहले चेक करो कि उसकी ज्योमेट्री क्या है। टेट्राहेड्रल है तो मना कर दो कि भैया ज्योमेट्रिकल होगी नहीं, चाहे जो लिखा हो। स्क्वायर प्लेनर है तो फिर ये चेक करो, स्क्वायर प्लेनर है तो चेक कैसे करोगे? पेयर बना के। आइसोमरिज्म पूछेगा, पेयर बना दो। अच्छा, which one of the following octahedral complex will not show geometrical isomerism? Simple सी बात है, Geometrical Isomerism कौन नहीं शो करेगा? जिसके पेयर नहीं मिलेंगे। पेयर बना लो, इसके तो पेयर बन जाएंगे। क्यों? ए ए BB। अब फिर आप जानते ही हो कैसे लिख लोगे यार, ऐसे लिख सकते हो, है कि नहीं। ये और ये सेम ही चीज है, इसके पेयर नहीं बनेंगे क्योंकि सिर्फ एक डिफरेंट लिगेंड है, ऐसा ही तो आएगा। अब इसके बाद इसका दूसरा पेयर बनेगा ही नहीं, है ना, तो कौन ज्योमेट्रिकल नहीं शो करेगा, ये नहीं करेगा। इसके बाद आ जाइए, the number of geometrical isomer of the complex इतना। अब ये कौन सा कॉम्प्लेक्स है यार, आप देख के ही समझ गए हो ये A3 B3 का है। अब इसमें ज्योमेट्रिकल पूछ रहा है तो कितने पेयर बन जाएंगे, दो पेयर बन जाएंगे, एक ये बन गया और एक प्यारे बच्चों ये बन गया, दो कहाँ है आंसर, ठीक है ना, समझ तो पा रहे हो ना। क्वेश्चन बहुत इजी होते हैं, क्वेश्चन कॉन्सेप्ट आता हो तो इजी होते हैं, नहीं तो फिर नहीं होते हैं, बच्चों से गलत ज्यादा करते हैं। ये पकड़ो, the number of geometrical isomerism, coordination number कितना है, 4। यदि कोऑर्डिनेशन नंबर 4 है तो पहले क्या चेक करोगे, ज्योमेट्री। क्वेश्चन करने मत पूछ जाना, बच्चों की खास बात यही होती है, उनको लगा अरे 4 नंबर अंदर हो रहा है, तेजी से दौड़ लगा दी, ठीक है। ऐसा नहीं कि तुम, हम जब बचपन में थे हम भी यही करते थे। तो जरा सबसे पहले इसको निकालो कि यार ये कोऑर्डिनेशन नंबर 4 का केस है तो ये टेट्राहेड्रल है या स्क्वायर प्लेनर है। तो जरा देखो क्या है, D8 configuration है, ठीक है, और स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है। और ये बात यदि किसी को नहीं समझ में आ रही है कि D8 configuration strong field ligand का मतलब क्या है और ये स्क्वायर प्लेनर कैसे है, तो लास्ट क्लास में मैंने पढ़ाया था कि यदि कहीं पर D4, D5, D6, D7 हो तो strong field weak field check किया करो, नहीं तो हमेशा सबको स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड मान के चलो, अपने आप सही आंसर आएंगे। तो देखो ये D8 configuration है और सारे के सारे स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है। क्यों D8 configuration है तो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड मान लीजिए। मैंने कहा है 4, 5, 6, 7 पे सिर्फ चेक करेंगे कि वीक है या स्ट्रॉन्ग। कैसे चेक करेंगे, सीरीज से, उसके अलावा कभी सीरीज से नहीं चेक करना है। सबको स्ट्रॉन्ग मानो और भरते चले जाओ, कोई टेंशन की बात नहीं है। तो ये क्या है, स्क्वायर प्लेनर। और यदि ये स्क्वायर प्लेनर है तो फिगर बना लो यार, ये कैसा है, MA2B2, MA2B2 के क्या बनेंगे, एक ये बनेगा और एक ये बनेगा। पूछ क्या रहा है, नंबर ऑफ Geometrical Isomerism पूछ रहा है, 2। अब इसको चेक करो, ठीक है, मेंस में आया वो question, the number of geometrical isomer that can exist from square planar complex. अच्छा, इन्होंने आपकी प्रॉब्लम पहले से सॉल्व कर दी, खुद बता दिया स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स है। पीछे वाले क्वेश्चन तो तब भी टफ थे, ये तो और इजी है क्योंकि खुद बता दे रहे हैं कि स्क्वायर प्लेनर है। तो अब तो भैया हमें कुछ करना ही नहीं है, पेयर बनाने हैं। ये 4 लीगेंड है, A B C D, A B के साथ आ सकता है तो ए सी के साथ भी आ सकता है, ए डी के साथ भी आ सकता है, तो 3 फिगर हो गए, ठीक है कि नहीं।
अब जरा देख लो यार, एक मिनट, अब इसको भी देख लो, ठीक है। The compound exhibit geometrical, एक ये क्या हो रहा है, एक मिनट प्यारे बच्चों, हाँ अब इसको जरा देख लो, इस फिगर को क्या पूछ रहा है, the compound that exhibit geometrical isomerism. अब इसमें से Geometrical Isomerism कौन शो करेगा, तो यार ये तो तुम देख के ही पकड़ लोगे, कैसे देख लेते हैं। ये तो ज्योमेट्रिकल शो नहीं कर सकता, क्यों कर सकता है, बाइडेंटेट लिगेंड लगा है, और बाइडेंटेट लिगेंड के दोनों डोनर एटम एक ही साइड में होते हैं, तो यार नाइट्रोजन इधर होगा, नाइट्रोजन इधर होगा, Cl इधर होगा, हो ही नहीं सकता। अब ये हो सकता है क्योंकि ये कोऑर्डिनेशन नंबर 6 का खेल है, ये कोऑर्डिनेशन नंबर 4 था, ये कोऑर्डिनेशन नंबर 6 है, इसमें आराम से आपको मिल जाएगा Geometrical Isomerism. कैसे मिल जाएगा, क्योंकि आपको पता है पीटी है, एन एन, मतलब पेयर बना लेना, पेयर बनाने से भी आ जाएगा। ये देखो एक बार Cl आपने क्या कर दिया, सिस कर दिया, एक बार Cl आपने ट्रांस कर दिया, ऐसे, ये देखो है। और चाहो तो पेयर बना के देख लो, N N N N N sorry Cl Cl, फिर क्या करोगे N N N Cl N Cl। तो ये देखो ये वाला फिगर हमारा ये वाला हो गया, एन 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 एन, ये है एन का अपोजिट एन, एन का अपोजिट एन, Cl का अपोजिट Cl, ये पहला आ गया। इसको चेक कर लो, एन का अपोजिट एन का अपोजिट एन, एन का अपोजिट Cl, N का अपोजिट Cl, मैंने इनको जोड़ दिया ऐसे, इनको जोड़ दिया ऐसे, तो ये देखो फिगर आ गए, दोनों फिगर पॉसिबल हो गए, ठीक है। ये मैंने आपको पीछे ही पढ़ाया था, पेयर बना के देख लो। अब यार ये देखो इसमें तो चारों लिगेंड ही सेम है भाई, EN का ट्वाइस है तो ये तो दे नहीं सकता, और इसमें दो ही लिगेंड है, ये भी नहीं दे सकता। यदि ये ब्रैकेट बाहर लगाए तो मिल जाएगी क्योंकि स्क्वायर प्लेनर हो जाएगा, यदि ये ब्रैकेट अंदर है तो नहीं मिलेगी क्योंकि कोऑर्डिनेशन नंबर 2 है। तो हो सकता है is N R लगाए, हो सकता है ये मोर देन 1 का क्वेश्चन हो। यदि मोर देन 1 का है तो ए और सी, ए और सॉरी सी और डी, क्यों? क्योंकि हो सकता है ये टाइप करने में मिस्टेक हो गई हो, ये स्क्वायर ब्रैकेट बाहर हो ऐसे, क्योंकि कोऑर्डिनेशन नंबर 2 तो होता नहीं है पीटी में, पीटी में 4 होता है, 6 होता है, तो ये मेरे हिसाब से बाहर ही होगा और ये भी देगा, क्यों? क्योंकि ये स्क्वायर प्लेनर में MA2B2 का केस हो जाएगा ना, और MA2B2 का केस होगा तो शो करेगा, दो फिगर बन जाएंगे AA BB AB AB, ठीक है। बातों को आप लोग समझ पा रहे हो कैसे किया मैंने, सभी बच्चे समझ पाए कैसे किया, थोड़ा फास्ट पिकअप पे रहा है, ठीक है। तो जरा ध्यान रखिएगा करना क्या है, कुछ नहीं करना है, दिमाग में इतनी बात बैठानी है। टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स है तो ज्योमेट्रिकल कभी नहीं शो करेगा, स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स है तो पेयर बना लो A B A B A B C D, ठीक है। ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है तो भी प्यारे बच्चों पेयर बना लो। जब बाइडेंटेट लिगेंड आ जाए तो ध्यान रखना करना कैसे है, मोनोडेंटेट मान के पेयर बना लो, उस पेयर के फिगर बनाओ।
यदि फिगर पॉसिबल है तो वो आइसोमर पॉसिबल है, यदि फिगर पॉसिबल नहीं है तो वो आइसोमर पॉसिबल नहीं है। बस इतनी बात आपको देख के करनी है, ठीक है। होपफुली आप इन बातों को बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्लास में हम लोग ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म पे ध्यान देंगे। तब तक के लिए गुड बाय, अपना ध्यान रखें, ऑल the best.